बिस्मिल्य रह्मर रहीम साइकिन अब्रजी चैप्ट नबर 16 स्पोर्ट और मुवमेंट के अंदर आज हम स्लाइडिंग फ्लमिट मॉडल की मजीद डिटेल्स टड़ी करेंगे आज हम इन्हीं इसकी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे में से पहले हमने रीम् नार्मल थाम मसल की अनर्टमी डिसकर्स के मंसल किस से बने होते हैं फिस्ला बने होते हैं ठीक है मैं सहीं करें फ nouveaux करताह कम लूंत Infinite muss ने पिछ्रे हरा था कि मसल बंडल होता है, विस्ली कि मसल बंडल मसल बंडल छेन से मसल फाइबर Θ्ड कि पाइबर से बना होता है ठीक है? मसल फ़ापर से माइओफिब्रील से सहे साटी है मसल से होते हैं, सबसे 5D मसल आता है सिंकल मसल मसल के मसल बंदल मसल बंदल का 적ہ Madness मसल फाइबर मसल फाइब King's MaKo MON फिर मायो फिलमेंट फिलमें ये हमने दो कि था टाप्स की थी ये और एक था थिन फिलामेंट अर ये हम इस पृष्छी लेक्षर के दर कवर कर चुक्क है है, आज हम डायक्टली जाम करेंगे आप स्लाइडिंग फिलम्यट मॉडल के पदुछ स्लाइडिंग फिलममीट मॉडल जृंसा था वो 1954 के अंदर । दो भाई थे एक हगजले हैं हगजले एन्ड एफ हमले ठीक है इन दोनों ने अपने को वरकर्स के साथ थी करस इन उन्होंने मिलके एक model या एक theory पेश की उन्होंने कहा कि जो थिक और थिन filament होते हैं ठीक है अगर हम ही कहें कि जी जो थिक filament होते हैं थिक filament यह वैसे हम पिछले lecture के अंदर इंट्रिड्यूस करवा चुके थे आपको थिक फिलामेंट श्लाइड थिन फिलामेंट ओवर ठीक है कि जो थिक फिलामेंट हैं यह थिन फिलामेंट को स्लाइड ओवर करते हैं अपनी ऑपर खिश्लाइड करла तथे हैं अगरं नइचे एक cósmel लेक है हम सो यह अब थिन फिलामेंट है एक्टिन के और यह मायोसिन का थिक फिलामेंट है बीच में M-Line है और यह Z-Line यह Z-Disk का जाता है सो जब यह muscle contact होता है क्या करते हैं कि जो थिक फिलामेंट है यह इसको अपने तरफ slide करवाता है यह पसंद चलब सब्सक्राइब के थो सब्सक्राइब होता है यहry यहीं के आदेट ब læकिसमेंट है लग फित हमेंट किस फिलिए दो सेव गालेंट लिए मोट ुवी आवी ऑपनेट लग करवाफ इन दोना तंट हीज़रों तो इन दोनों के बगाएर यह काम नहीं हो सेका तो टू तिंग्स रिक्वाइड फार नामल मुसल कंट्रेक्शन एक तो कैल्चिम आई चाहिए होगा और दूसरा एटीपी के बगार यह कंट्रेक्ट इनको इनर्जी नहीं मिलेगी और यह कंट्रेक्ट नहीं कर पाएंगा तो इनर्जी यहां पर लिक्स करते हैं बेशेक इनर्जी फार कंट्रेक्शन ठीक है कंट्रेक्शन के लिए हमें एटीपी के शेकर इनर्जी चाहिए होगा बाज क्या होता है ठीक है अच्छा इसमें एक चीज़ जीद इसमें एड कर लें आप के एटीपी कंट्रेक्शन के लि है तो उसको बाद दोबारा उसको रिलेक्स करें गंदर हम दो के नाम से रिगर मोर्टीस के नाम से कि रीगर मोर्टीस में क्या होता है कि बास का जो पर्सन है उसकी होती है किसी भी रीजन के वाज़ा से और कोई मसल का like contract रहता है ठीक है मसल का contract डे विल कीप ओन कांट्रेक्ट जिनी वो उधर वो सुकड़ा ही रहता है मसल ठीक है उसकी वज्जा क्या होती है कि एक डवा का contract हो गया उसको relaxation के लिए भी एटीपीज चाहिए तो डेथ के बाद एटीपीज लेवल लो हो जाते है ठीक है यह अगर मैं इसको define करें अगर मोर्टिस के condition condition in which atp declines ठीक है कि atp decline हो जेगा in death persons ठीक है कि जो dead bodies होती है उनके अंदर एटीपीज कम हो जाएंगे उसके लिए से क्या होगा मसल्स कैनाट रिलेक्स कैनाट रिलेक्स सो उसके विए से मसल्स अपनी नार्मल वापिस कहलें रिलेक्सेशन फेज में नहीं है क्योंकि रिलेक्सेशन के लिए भी एटीपीज जाएंगे तो इसे रिगर मॉर्टेस कहते हैं यह अब डेट बाडी के अंदर यह डेट परसंस के अंदर यह कहलें के प्रसेस होता है कि यह तो रिगर मॉर्टेस हो गया जो कि कंडिशन आफ्टर डेथ के बाद बाद का बाद का बाद का क्या होता है कि एटीपी लैवल डिकलाइन कर जाते हैं मसल्स के अंदर और मसल्स उनसे रिलेक्स नहीं कर पाते हैं इसक परसे जो भी पोजिशन होगी मसल्स की वह उसी में रहेंगे ठीक है सो यह आप उफजर भी कर सकते हैं लाइक किसी अगर डेट बाडी का मुझ खुला रह जाता है सो उसे क्लोज अक्षर आपने देखा होगा जब कोई डेथ होती है था हम उसकी आँखें बंद कर देते हैं क्यों क्योंकि उस टेम एटीपी होते हैं ठीक ह इसमें जो स्लाइडिंग फिलामिट माडल है तो एक्टिन और मायोसिन आपस में ब्रिज बनाते हैं अब ब्रिज ब्रिज से क्या मरात है कि उनके दिम्यान बाइंडिंग होगी ठीक है जिसके नदर कैल्चियम रिक्वार्ड होता है अब हम ब्रिज की थोड़ डिटेल्स अ जब चैलें के के एक्टिन को केलशियम रिसीव होता है ठेकर धीकी एक्टिन फिलामिट रिसीव के अनुज Schools है इसके बैंडिंग साइड जो ईयौन सी जो और मैल्सिन बाइंग से वह एक्टिो जाती है ठीक हैHat यह कैल्शियम जाकर आप देखें तो ब्र और जो इनके तो इसके वाज़े से जो मायोसीन बाइंडिंग साइट होती है वह एक्सपोज होती है यह सामने बाहर वाजिया होंगे ठीक है और यह फिर मायोसीन के साथ बाइंड करेंगे इनकी बाइंडिंग होगी उसमें एक्सपोज है के साथ प्लस एक्सपोज होती है अब हम स्टडी करेंगे कैल्शिम के दर से आता है तो इनिशली बता तो मसला के सफलाई है वह सारकोप्लाजमिक रेटिकुलम सार्कोप्लाजमिक रेटिकलम यह हम पिछले लेक्ट्रि में पर्ष चुके हैं सारी डिटेल मस्सल्स की रेटिकलम स्प्लाई करते हैं जबकि एटिपिस जों से हैं ये कौन स्प्लाई करेगा माइटर कॉंड रिया हमेशे की तरह के जो पावर हाउस हो दा सेल है सो कैल्चुम जो सार्कोप्लाजमिक रेटिकलम से रेसीव होंगे और यह दोनों बहुत नेसेसरी हैं इनकी ब्रिज़स फॉर्मेशन के नहीं ठीक है ये ब्रिज़स फॉर्मेशन हो रही है यह बाइंडिंग भी कह सकता है अपसे ब्रिज्ट फॉर्मेशन में एटिपी और कैल्शन दोनों वो नस्यासरी है जब इनका कॉनेक्शन बन जाता है उसके बाद यह बाइंड करेंगे मैलसिन के साथ और मैलसिन एटिपी की मदसे से कॉंट्रेक्ट करवाएगा यह एक और डियाग्राम आपको नदर आ रही है उसन उपर एक रिलाक्स कंडिशन है फिर नीचे पार्शली कॉंट्रेक्टीड मसल और नीचे सबसे फुली कॉंट्रेक्टेड मसल मझोद है और यह लास में आपको फुली कॉंट्रेक्टेड मसल नदर आ रहा है ऑच्छा इसमें अगर आप एक चीज़ देखें तो यह आल इन अलब ङला। टू three तो यह तीनों पाइस्पेट करते हैं यह फिर कोई स्फेटी निए कि जिटने बी वह सारे सारेコ अट इट ऐम परफ़ाँ करेंगे लिए लगा को सां six-फीन आप करेंगेion तो यह All or None response में भी आता है। तीक है, यहां पर आप दे सोते हैं, All or None response और जो Degree of Contraction होते हैं, बाँ से भी सोचा जाता है कि आप बाँ से मुसेपध को Full move करवाते हूँ, बाँ से Half या बाँ से Partially move करवाते हैं। Soada Degree of Contraction घुद्ध करता है कि कितने Cells परिटिसरेट करें तूर ठेहिंक है कितने परिटिस्पेरपरीड करेंगा , इसके हां से डिग्री ओफ कांट्रेक्शन आएगे मसल के लास्ट में देखते हैं थोड़ी सी अनाट्मी मसल साइज किस तरह ब्रीट फर्मेशन तो हमने स्टैडी कर लिया कि कैसियम किस तरह रसी होता है इसमें एक मेकनिजम है होता है कि मसल ब्रेन जो से लाइक इस अब जो स्काहिल्टर मसल्स आएं यह फोल एंट्रीं कंटॉल होता है ठीक है सल्ओं ब्रेन जाय आएवु मसेज भ्याइचे और बीच में १ मोटर न्युराउन ने हैंकि यह जोकर मैसेज ब्रेन से दूर लेगे जाते हैं से ब्रेन पहला पार्ट पर्दम्र मोटर न्युराउन मॉटर नियुर पू़ कोनेक्षिन होता है मॉसस के साथ तीक है इस कोनेक्षिन कि आ जाता है नीज वहां सूप निचिन के पर मैसेच आएगा तो इसका जो सार्फ मेंबरान मेंबरान है वो इनवैजिनेट होगि हुए सट च्ट-टे ये कहने के टीविे बनेंघी यह को नजरा नारी य लोकल्र डी की टीविऑ जड़ ऑल वे ने तो यह कोहँ में जो कर B सार्कोप्लास्मिक Reticulum के साथ ही को और दार्क लट क प्लास्मिक रेतिकुलम नगा है so T trees incoat invented उसका link था सार्कोप्लास्मिक रेतिकुलम के पास रेतिकुलम के इनदर calcium stored होता है फिर वह calcium release करेगा it in the spin के अंदर मेसिज जो ही कीदे रसीव होगा NEO air解ках करें के पर सीदेगा You Bay calcium रिलीज होगा के यह चलीलीज काहां से उगा फ्रॉम सारकोप्लास्मिक रेटिकुलंम और यह कैज्चिम फिन ंदर जाके इसे मायो फिलमेंट्स के अंदर बाइंडिंग करेगा अभर इनकी कंट्रेक्शन काज करेगा ठीक है इस तुरा सारा मैकनिजम भूद इसके मसल कंट्रेक्ट होंगे अगर हम इन्हें स्टेप के शेकल में लिखे हैं सबसे पहले स्टेप क्या होगा कि और यह ब्रेन कोन लेकर से मेंसेज कोन लेकर मोटर निउरोंस से और मोटर निउरोंस आके निउरोमस्कुलर जंक्शन के उपर टिरो मस्कुलर जंक्शन के अपर मैसिज आके टर्मिनेट करेंगे और वहां से फिर कहलें के T-Tribule Formation होगी ठीक है टी टीबियूल्स टीबियूल्स बनेंगे टीबियूल्स अपना मैसिज सेंड करेंगे आगे जो सार्को प्लास्मिक रेटिकुलम है ठीक है निस सार्को प्लास्मिक रेटिकुलम और सार्को प्लास्मिक रेटिकुलम क्या करेंगे डेविल रिलीस कैल्शियम release calcium ions Calcium ions Actin filament के पास जाएंगे Actin Calcium को Receive करेगा और इसकी binding side x verb सोंगों जो हमने शुरूरह उसे एक Crispos होंगी पिर इनकी Binding के बाद sliding आएगी तिकन आएक से हुअ है माजिन श्लाइड एक्टिन को इसके लिए फिर इससे ए टी पिज चाहिए होंगे यहां पर यूज होंगे कैल्शम यहां पर यूज हो रहा है और जो मैसेश था वह ब्रेन सेंड कर रहा थूख ऑड ओर तो जह सारा प्रॉसेस इसके जरीय से स्लाइडिंग फिलामेट एक्चली वर्क कर रहा होता है अब हमसे एक दोफार रवाइस कर लें ता कि आपको यह स्टेप्स ज्याद रहे हैं मसला हमने सबसे पहले स्टार्ड किया था स्लाइडिंग फिलामेट जो कहें ऐचा जुके एक्चिंट लेएं और एक्चश ले में कोवर्कर थे इनके साथ जिन्हों ने दिया और इंका अगर में सिंगल लाइन में हमने थीम अगर स्टेडि करा हो तो हुए थिक फिलामेट स्लाइड थिन फिलामेट ओवर इन अप्लस तिं ब्सटैसमें हैं यह संहोगे नहीं पर के ऒ़ए टो कि इंसे बइंद तबसक्त दोखने मसल बंडल सुआ जूए बंडल्सु के म hacemos जर्टेट की में publi लेक्टिर किया इसके अंदर थिक में मायसीन आता है और थिन के अंदर तीन फिलामेट्स है एक्टिन, ट्रोपोनिन, और ट्रोपो मायसीन सबसे पहला स्टेप हमने स्टेडी किया कि जो थिक फिलामेट्स है वो थिन फिलामेट्स को स्लाइड अवर तो करेंगे लेकिन इनके लिए दो चीजन चाहिए होंगी कैल्शियम और एटिपी और कैल्शियम जब रसीव होगा एक्टिन फिलामेट्स को तो वो मायसीन बाइडिंग साइड को एक्सपोज करेंगे जिसके जाके बाइड करेंगे उसके साथ पिर एटिपी मिलेंगे और फिर स्लाइडिंग का अमल आता है और यह पिर हमने नीचे स्टेप मनाई लागे सबसे पहले करें तरह च Latino के साथ चिंड सार कि बागरों के साह一ह को क Marriage को टॉम्त होते हैं Hydro करें तो इसके पाद आज का डिटेल होगिजिए स्लैडिंग फिलमिट माडल कीया है तो अगले लेक्शिक्टिर्स के इंदर के अंदर का अंदर को पाद सॉवग होगे जो ओ पन होता है हम मसल कंट्रेक्शन के नेनर्जी के फोकस करेंगे और फिर उनका प्राब्लम्स प्राब्लम्स प्राइज करेंगे झाल,- त्राब्लम्स प्र छेन ज़म्स इतंपा प्राइजा बसमयर्श प्राबधन स्थ्जुखनश walked हम प्राब्लम्स, प्राब्लम्स दो करेंगे मिंनल्स प्राइज, चन्ग्स प्राइज लाइज। करेंगे थे मिंहें kilo